मरन मुन्सा सूर्यां हख है जो हुए मरन परवान सूर्य से अग्य अक्षिया है दर्ग है पाव है साथी मान दर्ग है मान पाव है पत्सियु जाव है अग्य दूख न लग कर एकत्याव है ता फाल पाव है जित सीव्य पाव पाव है पूचा नहीं कहना मन में रहना अप जान जानू मरन मुनसा सूर्यां हख है जो हुए मर है परवान कबीर मरता मरता जग मुआ मर पीना जान्या कोई ऐसी मरन जो मर बहर न मरना होई कबीर मेरा मुझ में किश नहीं जो किश है सो तेरा तेरा तुझ को सौपते क्या लग ए मेरा कबीर ऐसी होई परी मन को पाबत कीन मरन ते क्या डर्पन जब हाथ सिदावरा लीन दीन दर्द दुख पंजना कट कट नाथ यनाथ सरन तुमारी आयो नानक के प्रब साथ सज्डन सचा पात साह सिरसांग साह जिस पास बहठें आंसो ही है समना गावे साहू सातना मस्री वाह गुरू साहिब जी मारू महला पहला आप पे आप उपाए निर आला साच्चा थान की यो तै आला पौण पाड़ी अगनी का बंदना काया कोटर चाएदा आप पे ये आप उपाए निर आला हर्म सनमान जो गुरू रूप गुरू खालसा साथ संग जी वाह गुरू जी का खालसा लाज गुरू जी की पते आप सरबत संगतां बहुत बहुत वड़ें पाधांवाले हो जिन अनुदसमेश पिता कलगीतर पाध्षा तंतं सत गुरू शिरी गुरू गोविन सिंग साहिब सच्चे पाध्षा महराज जी दे लाल अमर शहीद सर्ब शक्तीमान सर्ब कला समरत ब्रम ग्यानी वाह गुरू दे पाणे नूँ खिडे मत्थे हस के प्रवान करणवाले महापुर्ख तंतन बाबा दूरावर सिंग साहिब जी तंतन बाबा फते सिंग साहिब जी पूजनीक तंतन माता गुजर कौर साहिब जी तिना दे पावन पुवित्र शहीदी अस्थान और पावन पुवित्र सस्कार अस्थान गुर्दवारा सिरी जोती सुरूप साहिविखे तिना शहीदी सबादे जोड मिले आंदर हाजरियां परंदा दर्शन करंदा सत संगत करंदा और सेवा और सिमरंदा लाहः प्राप्त करके मनुखा जीवन दियां कडियानों सफल करंदा सुब सुपागा समा प्राप्त हो रहा है लोग पठाहट तीर्थां ते जाके शनान कर दे है के साड़ी पापांदी मैर ले जाए सानुमान इच्टदातम प्राप्त होन परसाथ संगत जी ये समात लोग ते फतिगर साहिब जीदी पावन तरती जैसा कोई तीर्थ नहीं है जित्थे साहिब जादे आने ते माता जीने तरमदी रख्यावास ते महान शीदियां दितियां हन संखेप बिच मैं अर्ज करां सतारा सो अकाट बिक्रमी समत सतारा सो चारी स्वी शे पोदी राथ और सत पोदी स्वेर अमर्त विल्या तन शुरी गुरु गोवन संग साहिब सचे पाथ शाडी सिरी अनंद पुरसाहिब जीगे अनंद गड के ले नू सत गुरु मारा जी त्याग रही हन शे महिन्यादा के रापया हुया है दस लख दी फोड दिल्ली तो ठड़के अले दुआले के राप आके बेठी है तिन लख दी फोड निम कहरमी बाई तार पहाडियां दी फोड लग पग तेरा लख तो ते जालमां दी फोड ने के राप आया हुया है जिस वक्त सेरी अनंद पुरसाहिब ते अनंद गड के ले नू जालम खाली ना करा सके फिर कप्टी लोका ने एक चाल चली तानग्रु गोवन संग साहिब दीदे पावन चरना विच अपने दूद पेज के बेनती कीती के माराट तुसी जेकर किला खाली कर देओ ता असी तो अडेते किसे भी तरह दा किला खाली कर देयां सारा हमला नहीं करांगे और इस दे नाल नाल साड़ी भी दुनिया मिच पात रहावेगी दिली दे बात्षा और रंग दोज़दा मान भी बनिया रहेगा इस करके आप ये कर किला खाली कर देओ तस्ट पात्षा साड़ा मान इस संसारती रह सकदा है दूता ने आके बेंती किती शेम हिन्या दे पुखे प्यासे गुरू के सिक सूर में जोगे जलमा नाल जंग दे विच एक एक करके जंग दे उच जूच दे शिहिदियां भी पा रहे हन और कुड सिंग सद्गुरू मारा डिदी सेवा दे विच भी हाज रहन किले दे विचुँ अन भी मुक्ट का है और होर भी कोड़या दी खुरा कादाना आद को भी मुक्ट का है बहुती अखा ते कठनाई दा समा बनिया हुया है सिंगा ने बेंती किती माराथ दुष्मन दिया फोड़ना बनो एक प्रस्ताब आया अप अकिला खाली कर देए हुन किले दे अंदर रहना बड़ा कठन हो चुका है उस वक्त कलगी तर पात्शा सद्गुरू डिकें लगे सिंगो यह इना दी कप्ट पर ही चाल है किला खाली करन दे बहाने अपने ते हमला करन गे और सारे सिंगा नो शहीद करन दी इना दी त्यारी किती हुई है सिंगा ने बार बार सद्गुरू डिनो बेंतिया किती है तकलगी तर पात्शा महराज जी ने जालमां दे कप्ट नू नंगा करन वास थे उस वक्त सद्गुरू जी ने एक देन एक रात नू तियारी किती कि बेलां दे उते गुना जिना विच लिद्दादक टुटे शित्रादक जो समान पे आसी और सारा परके उत्त समेरी तशाले पाके मसाला संगानों दोनों पासे बन के सद्गुरू जी ने आग्या किती के पहला साड़ा खिजाना जाएगा फिर असी किलाते आगांगे शड़ांगे चेक ओट किता सी सद्गुरू माराज जी ने जोनों अद्धी रात नूं के ले दे विच्छों ऐस तरह बेला नू कन्या गया जालम फोज ने विख्या के मसाला दी रोशने विच बड़े बेश कीमती दुसाले चमक रहे है ताउना जालमां दे अंदरे पर्म पैदा होया के गुरू का खजाना है एस करके एस खजाने नू लुटले अजावे पतानी किन्नाक बेसमार तान हीरे जवार आदक सोना चंदी ऐ गुरू करदे विच बड़े बड़े राजे तान गुरू गोविन संग साहिब जीदे सेव कहन लखाई संगतां आके थे माया अरपत कर दिया हन गुर्तिहास विच जिकर होंदा है एक दिन तन सद्गुरू शिरीगुरू गोविन संग साहिब सचे पात्षाजी ने खजानची संग नू हुकम कीता के पाई अज अमर्त वेले तुले के रात तक जिनना टड़ावा टरदा उस दी गिनती करो जदो सिंगा ने सद्गुरू दा हुकम मन के गिनती कीती ता नौ लखर रुपया गिनती होई सी ओस समय पेश करके जालमानू ए शंका सी मन विच तंदे लोब ते लाल्च विच आके बेलानू के इरके इरके अपने टकानियां ते बालके डेड़े हिंदू राजे सानू अपने पूजनीक मंदरां दे विच मुसलमान अपनियां नमाज़ापन वालियां थामाते लाए गए जोनों दुशाले चोके वेखेया ता नराश्ता पले पाई बड़े शिर्मिंदे होई सत्गुरू जी ने सारा नजारा सिंगा अनू नंदगर के लिए तो बखाया के सिंगो तुसी केंदे सी के हमला नहीं करनगे आप अनू बचन दे रहे है पारी नादी खोटी नियत तुसी सारे अने वेख लई है एस तरह कुड समा कुड देन गुजरे फेर डेड़े सुनत तारी जालम लोक सन मुसलमान हाकम सन उन आने और एसे तरह पत्थर पूड डेड़े हिंदू लोक पापी लोक सन उन आने अप वो अपने तरमदियां सौह खान वास्ते सद्गुरू डी दे पास बाईत हर हिंदू रादियां ने एक ब्रह्मन दे पास आटे दी गां बना के विच ठाकरानू रख के शुरी रख के उत्तोर माल ना लटा के सद्गुरू डी पास पे जया के सचे पात्षा जे असी के लाख खाली करन वागता आप ते हमला करिये ता सानू गां कतल करन जिनना पाप लगे सब तो वड़ा पाप लगे जेकर असी तो अड़े ते हमला करिये दूसरे पास से और अंग देव दे अहल कारा ने अपना तार्मक पवित्र गुरांत पुरांट के पे जया और बेंती किती के जेकर असी मुस्लमान फोड़्यां तो अड़े ते हमला करन ता सानू अपने पगंबर मुहम्मद साब दी आन उना दी सुगंद खांदे हां के सानू दोड़ का मिच भी किते टोही ना मिले इस करके तुसी किला खाली कर देओ उस समय जदो इना लोका ने सुगंदा की खादियां प्राण कीते ता कल्गी तरपाद से जिने सारे सिंगा नू बला के हुकम किता के सिंगो जालम हार चुका है और जे कर तुसी सारे एक महिना इत्ते कट लो ता अज तो पूरे ती दिना नू दिली दे तक तुते खाल सिदर आज हो जाईगा सिंग कहन लगे महाराज हुन अपने ता अर्मक ग्रंथां दी ता अर्मक पूजा करन वाले जिनने चेन्य उना दी सौंग खा रहे है एस करके आप अनू केला खाली कर देना चाहिदा है सद्गु महाराजी कहन लगे सिंगो पोख ने तो अनू बेबस कीता होया है पर साड़ा बचन मान के पंदरां के दिन होर कट लो अखीर सद्गु जी कहन लगे जे एक हफ्ता साथ दिन ही आप आए इस किले विच रह जाए तो साथ में दिन खाल सेदर आज दिली दे तक्तत हो जाएगा जलम रादियां जणा पुटियां डान गियां साड़ा बचन मान लो जेड़े चुमका और साव लगपग चाली सिंग शिहीद होया उनना तो बिना सारे सिंगा ने हाथ जोड के बेंती कीती प्रिदा मौतों पुख बुरी के सचे पात्षा एक एक पल भी कटना मश्कुल होया पया आप अकिला खाली कर दिये दूसरा मेरे चोड़ी प्रीत्म सत्गुरु जी ने इना लोकां दे तर्मदा भी सत्कार करना सी के अपने तर्मदे नों बी क्यूंके राजनीतक लोग तर्मद्रों भी दा लाउनतों को जे गुरेज नी कर दे तहार्मक चिन्ना नों भी अपनी राज सत्ता ली काई वरिवर्त दे है पर सत्गुरु जी ने ए हिरदे विच संकल्प कीता के ऐसे पूर्ने पाए के जे ए लोग तर्मदे अकीदे दा सनमान नी कर दे तब हमें सारे सिंग साहिब जादे शिहीद भी क्यों ना हो डान एसलिए तर्मदे अकीदे नूं बिश्वाश नूं सतकार नूं रखन वास्ते सत्गुरु माराजी ने छे पोदी रात सत पोदी स्वेर नूं किला शड़ेया सब तो पहला सत्गुरु जी नौमें पाद्शात अनुगुरु ते एक भादर साफ जी दे जिते सीस दा सिसकार होया सी ओस अस्थान ते सत्गुरु जी दर्शन करन वास्ते गए उत्थे देख करा के अरदासा किता सत्गुरु सचे पाद्शाजी ने अनंदपुर साब छड़ेया और लखान दी फाउज ने सत्गुरु जी ते बड़ा प्यान का हमला किता होया है सत्गुरु जी शेफ पोदी रात सत्पोदी स्वेर जाल मुस्लमान ये इसतरा मन देया के ओ दिन साडेली क्यामत दा दिन सी के जदों लखान दी फाउज सिंगा न लड़ देया जंग विट मारी गई तन बाबा जीद सिंधी वड़े साहिब जादेया न ऐसा बीरता पूर्व के जंग किता के जिनना लखान दा दलसी ओ सारे अंदेगे सुमेर परबदी तरह अड़के जाल मान मौदे काट उतारी जंदेया सत्गुरु जी थोड़ा अगे गए खाल से नूँ पुच्छन लगे वड़े साफ जादे नहीं आ रहे कहन लगे जी आप जीदी आगया विच पिछे जंग लड़ रहे है मुगल दालनू उना ने सुमेर परबत मन के रोक्या होया है उस वक्त सत्गुरु जी ने कुड सिंगान हुक्म किता के जाओ साफ जादा जी नूँ अगे लगे लगे आओ ता उस वक्त पाईयू दे संग जी ने बेंती किती सचे पाच्छा मिनू आगया देओ मैं साफ जादा जी दे थाते जाके वेरियां दे दलनू रोकदा हाँ ता पाईयू दे संग जी नू सत्गुरु मारा जी ने हुक्म दे के रहम तन अनवाज के जनों पे जेया ता साथ संग जी पाईयू दे संग जी ने तन बाबा जीत संग जीनू सत्गुरु जी दा हुक्म सुना के सत्गुरां वालनू तो रहा और पाईयू दे संग आप उस रात बड़े प्यानक जंग विच जूज रहे है और सवा लख तुरकान उमार के फेर पाई उदे संग जी ने शिह दी प्राप्त किती और एस तो बाद पाई जीवन संग जी जड़े तन गुरू ते एक भादर साफ जीदा सीष दिल्ली तो लेके आई सन उन आने बेंती किती सचे पाच्छारंग रेटा गुरू का बेटा मेंनू आग्या दो माराड मैं सर्शा नदी तक जालमानू रोके जंग लड़दा होया मैं दन्ने जंग विच जुड जंगा एस करके हुन मेंनू जान दी आग्या देओ तन पाई जीवन सिंग जी भाबा जीवन सिंग जी पाई उदे संग जीदी शीदी तो बाद जालमानल जुड़न लगे है इननू सत्गुरू जी सर्शा नदी दे कनारे ते पाउंच चुके अमर्त वेडा हो चुका है असाजी दी वार्द की रत नरम कुराया अदे संग जंग लडोरे अदे संग दीवान विट नित ना नेम जो नित नेम है उस दी मर्जादा पूरी कर रहे है खाल साजी नित नेम करना इनन जुरूरि आ जिसने पूरने कल्गी तर पाठशा नीन सनू पा के दसे है एक पासे लखानी फोड़ दा हमला है एक एक करके संग सिंग जंग विट जूज रहे हन दूसरे बनने नित नेम दे दिवान सत गुरू डीदी आग्या विट लगे होए है असा डीदी वार्दा कीरतन होया पोग पाया अर्दास किती गई ओस्तों बाज सर्सा द्रियानों जदों पार कीता बड़ी गिंती दे विच सिंग उत्थे सर्सा दी जोर दा पानी दा प्रवा वगदा होया होन करके द्रियादा रूप तार्या होया इस नदी ने माननो अड़ कहरां दी सर्सा चड़के आई होई है जिसने गुरू साहब जी दे सिंगानों भी शिहीद करन वास्ते अपने वल्लों बड़ा पारी कैर मचाया होया है बहुत सिंग सर्सा दी पेट होए शिहीदियां पा गए जालविच रूड़के कोड़यां समेथ ता सत्गु माहराजी ने जदो सर्सा पार कीता शोटे साहब जादे तन बाबा जोरावर संग्धी तन बाबा भते संग्धी अमर्शी ही तन माता गुजर कावर जीनों सत्गु डिदा प्यारा सिख पाई कुम्मा माश की अपनी चौपडी देवच लेके गया सेवा की थी वड़े साहब जादे सत्गु डे नाल हन और पाञ्ज प्यारे भी सत्गु डे नाल हन लगपग चाली तो तते सिंग हन ओ समेह जूर दे नाल एत्थों सत्गु माराजी बूर माजरा नगर विचाए जिथे पाञ्ज शनाना कीता फिर निहांखा कोटले दे पास थोड़ा दिन दा समा सत्गुरु जी ने अराम किता जिते गुर्द्वारा पठा साहिब है ओस अस्थान दा जिन्ना भी ये सारा परगणा सी ये सारा निहांखा पठान दी मलकीत सी और ये कावल तो कोडेयां दा बपार करके चंगे चंगे कोडे सत्गुरु जी ली अनंद पुरसाव लेके ओंदा ते गुरु करदा मरीद अनंद प्यारा सिख सी और पाई बिचितर सिंग जी बड़ा जंग विच जूज द्याँ हैं फटड़ हो चुके सन जिनानों नहंग खांदे पास तहरा के सत्गुरु मारा जी बाद पैर नो शामा पैंदी असार चंकौर साव नो तुरे है और सत्पोडी है शामा पैचुकियां हन चंकौर साव दी गड़ी दे विच सत्गुरु जी ने मोर्चे बंदी कीती है केवल चाड़ी सिंग हन सचे पातशा जी दिनार दूसरे बनने फाउड किनी है दिली तों ख्वाजा मर्दूद चड़के आया दस लक फाउड उस दे पास है और जेर दस लहौर दा सूबा लखा फाउड नू लेके और वजी दा स्रहंद दा सूबा लखा फाउड नू लेके बाई तार पहाडियां ने लखा फाउड नू लेके चमकार साफ दी गड़ी नू के रपाया बाई लख दी फाउड दा हमला है उस वक्त सत्गुरू मार अजी दिनार सत्पोदी रात सारी रात जालमानल जंग हुंदा रहा अठ पोदी स्वेर आई है बड़े साहिब जादे तन बाबा जीद सिंग जी सत्गुरू तो आगया लेके जंग विच जुडन वास्ते गए है सत्गुरू ने का मरकसा अपने हत्थी करके शस्तर सजाके तन बाबा जीद सिंग जीनों मैदाने जंग विच तोरे और पैदली बाबा जीद सिंग जीने जंग कीता है और अनेकां स्रीर उते जखम सहारदेयां हुयां लखा फोज नों मौदे काट उतार दे तन बाबा जीद सिंग जी आठ पोदे देननों आप जी शहादत प्राप्त कर जंदे हन और कलंगी तर पाज़ जी ने वेख्या वड़े सावजादे शहिदी पा गए है उस वक्त गड़ी विच्चों उची था तो सद्गुरु जी ने गड़ के दिकारा गिजाया और रोस तुब बाद तन बाबा जुद रसंग साहब जी आगया लेके जंग भीच गये और उना देन और तिन प्यारे प्यारे हिमत संग जी प्यारे मौकम संग जी प्यारे साहिब संग जी यू अचट सिंगां दे जत्वे संजिना ने लखा फोजनार जूड के कुर्बानियां दितियां तन बाबा जुडार सिंग साहफ जी दी जदो शहिदी होई ओधों भी सत्गुरु जी ने जकारा छड़ेया और तिन प्यारे दो साफ जादेयां दी आठ पो नू शहादत होई है आठ पो दी रात नू डेड़े सिंग भचे सन पंज सिंगा ने कलगी तर पात्षा नू बेनती किती माराज चमकौर दी गड़ी नू त्याग देयो आप जी दी शहादत होई नाल पंथ नू बड़ा बड़ा काटा पैदा होईगा एस करके आप साढ़ी बेनती प्रवान करो उस वक सत्गरू जी ने चमकौर साब दी गड़ी रात नू अठपो दी रात नू छड़ी है और ताड़ी साब स्थान ते ताड़ी मार के अलानिया तो उरते सत्गरू जी ने बचन कीते पीरे हिंद में रवाद पीरे हिंद में रवाद के हिंद दा पीर जा रहा जे किसे विच हि के पकड़ लो वैरिया ने हमला की था दस दस लख दे विच एक तीर कड के सत्गुरु माराज्जी ने मकाबला की था उत्थों सचे पात्षा माच्छु वाड़े पौंग जन्दे है तिंड दस रहाना लोंदे है मितर प्यारे नू हाल मरीदां दा केना तुद मिन रोगर जा दे उड़न आगनवासां दे रहना यारड़े दा सनू सत्थर चंगा पाठ खेड़ियां दा रहना सूल सुराही खंजर प्याला भिंग कसाईयां दा सेना एक आल पात्षाही दस्मिये शब्द उत्थे व्चारया सचे पात्षा जीने और साथ संगे दी एदर तन बाबा ज साहब जादे कुमा माश की दे शान विच रह के समा गुजार देया उत्थो निमक हरामी गंगु कई इतिहास कारया ने ओसनू रसोया लिखेया पर साथ संग्जी और सोया नहीं सी गुरू करदा सत्गुरु जी दा भचन सी के जदों तो सत्गुरु जी ने सोड़ा सो नन नमेदी विसाकी स्तारा सो चपंजा विक्रमी नूं खाल से नूं पंजा प्यारया नूं साज के अमर्त दी दात बख्षी ओस दिन तूं आग्या की तीसी के किसे भी बे अमर्तिय दे हत्तों गुरु के सिखने पोजन लंगर जलपानी नी शक्णा एस करके गंगुदार सोय या हुना साथ संग जी ए गुर्मत मर्जादा दे उनसार नहीं हैं सो ए गुरु करदे विच्चों हर शिमाही जाके रस्त लेके ओंदा तान मंग के लेके ओंदा ते अपना गुजारा चलाया करदा सी सो ए भी गुरु करदा निमक रामी होया ए साहिब जादे नू माताजी नू अपने नगर सहेडी लेके आया रात साहिब जादे माताजी सहेडी नगर विच रहे और माया दे लाल्च विचा के एसने मुरंडे दे पठाना नू जानी खा मानी खानू साहिब जादे नू गृ प्तारी होई और मरंडे दी कुतवाली देवच साहिब जादया नू रख्या गया दाश पो नू सरहंद विखे लेंदा गया और अज ग्यारां पो है ग्यारां पो नू वजीदे ने जिते फतेगर साहिब अस्थान है साहिब जादया दी शहीदी दा उत्थे कचेरी लगी परीक चैरी नुवेक ने असार गज के फते बलाई वाहिगरु जी का खाल सा वाहिगरु जी की फते कैसा निर्पै जीवन है उन्हा महां पुरुखांदा विजीदा सड़ बढ़ के कोले हो चुका है माता जी नोते साहिब जादया नू ठंडे बुर्ज विच कैल किता होया है ओ बुर्ज सो फुट तो उत्ते उच्चा सी पराणे समय वेच कोई इतहास कारा ने एक सो चाली फुट उच्चा हो उस दी मिन्ती दसी है उच्चे बुर्ज दा मतल्व की है साथ संग जी के पिजा साथ फुट तो उच्चे ददो तरती तो उचाई चली जान दिया ता ह हवा वगदी रंदी है थोड़ी थोड़ी हवा एज आलम लोका ने चलोखे बनाये होई सन गर्मी दी रोत वेच इना ठंड यां बुर्जा में चलिया कर दे सन और आज आदेन जेडे है हड़ चीर मी ठंड पह रही है साहिव जादियानू माता जीनू बिना बस्तरां तो उ माल स्वाब सी सारा लेखे लाके साहिव जादियानू माता जीनू दोद्श कौन दी सेवा किती है सो साहिव जादियाना स्वाल जवाब किते बड़े लाल्च देते गए साहिव जादियाने सारे लाल्च सुन के इनकार कर देता बारां पो नू फिर दवारा सद्या गया और उस वक्त साहिब जादेयानू कई तरह दा पैवी दित्ता गया के साहिब जादेयो कभी दुन्ना संग दी हंडूरिया लख देया के उस वक्त साहिब जादेयानू लाल्च देन वास्ते तान दा लोग देन वास्ते कई तरह दिया पेश कशा कितियां गया के तो अनू एस पंजाब दा भी सूबा बना दता जा सकदा जे तुसी तर्म तयाग देओ इत्थों ताके तो अनू दिली दी बादशाह भी दित्ती जा सक दिये बेगमां दे डोले भी दे दते जा सक दे हन साहिब जादे हुन तुसी अपना तर्म छड के मुसलमान बन जाओ साहिब जादेयाने जुत्वी दिन ओक नाळ सब कुण ठकराया फिर साहिब जादेयानू परक करन वास्ते तरह तरह दे खडौनयां दे पास भी लेगे गए उत्थों साहिब जादेया ने जो शस्तर संतीर बर्चे सिरी सामा उना नूई महत लाए हुर उस वक्त एक गल साह साहिब जादे अनु कही गई दीवान चूठा नंदवल्लों के साहिब जादे ऊजे तो अनु शड़ दता जाये ता तुसी की करोगे ता उस वक्त साफ जादे केंड लगे असी सारे खाल से रूँ अकतर करांगे और तो अडे जालमा नाल जते बंद होके जूड के जुलम रा जड़ानी पुट जांदे पुटिया जांदिया उन्नाचर असी बार बार तो अडे नाल मैं दने जंग विच अपने खाल से नूँ अपने प्रामानू नाल के जुड जांगे ओस वक्त दिवान सुचा नंद ने जिस्दा नाम खाल से ने चूठा नंद पाया है ओस ने के जांदिया सूला दे मू तिखे साहिब जादिया बाबत इनने अपमान जनक शब्द बोले सान सो साथ संग जी मेन गवाही ओस ने विजीदे नू परेर ना दे के दिती और साव जादिया नू ए गलका ही गई के तो अडे पिता जी फड करके मुगला ने उना नू शहीद कर देता वड़े प्राश हीद होगे हुण तुसी की करोगे तो तन बाबाफते सिंग जी ने बचन कीते साड़े पिता दसन पाच्छा तन गुरु गोविन सिंग साव जी अक आल पुरुखदा सुरूप है दुनिया दी कोई तागतिनी नू आनू मार सके शिहिद कर सके एस कर और के तुसी चूठ बोल देयो ब्रह्म ज्यननी खाल्सा जी धने खने नू लो कई जंदे है पर साहिव जादय नाळो वड़ा कोई ब्रह्म ज्यननी नहीं तन बाबा जोरा वर सिंग तन बाबा फते सिंग जी किड़ी वड़ी अंतर जामता कैं लगए ठीक साड़े वड़ प्रा बाबा जीद संधी बाबा जुडार संधी शिहीदी पा गए है पर साड़े पिता जी नो कोई शिहीद नहीं कर सकदा जिन्ना चरू नहीं अपनी इच्छा नहीं होएगी परीक चैरी देवच पहका हूँ कोदेतने नहीं पैमान तान ऐसे बचन कह के साहिब जादेया ने परीक चैरी नो वजीदे नो उत्तर दता ओस तो बाद साथ संधी साहिब जादेया नो डर दखाया गया के तो अनू तुसी यह दे के शिहीद कीता जाएगा ता साहिब जादेया ने निरपैता नाल ए बचन अपने मुखार बिंतों कीते के जड़ी दे आना सरीर अपन जाता तान दी एक कच्ची मठकी दीने आई है जिमें कच्ची मठकी जड़ा कच्चा कड़ा पानी पहन तो खर जन्दा एस करके जे तुसी शिहीद भी कर फरक पहन लगा उनर पैता देनार साहिब जा देने जवाब दते और नबाब मिलेर कोटल ये ने हादा नारा मारे शेर मुखमद खाने के लगा शरा आगया नी दंदी के सत साल ते नौ साल देना शोटे लाला नो मसूमा नो शहीद कीता जाए तो उसी बहुत वड़ा अन्य कर रहे हो विजीदा कें लगा शेर खान तेरा प्राच मकार दे जुद वेचे ना दे पिता ने मारे ये इस तो चंगा मुखा नहीं ए नानु तु अपने नाल जा को को के मार दे अपने प्रादा अपने सबंद यांदा बदलाल है उस वक्त शेर मुखमद कें लगा मैं के आते बजदल नहीं के साहिब जादयानू मसूमानू मैं अपने हत्थी मारांगा जे मेरा प्रा मारे या गया तत अनगुरु गोविंसिंग साब जी दे नाल जे के ते समा बनेया मैं जांग विच लडांगा पर साहिब जादयानू मसूमानू मारना इशरा दिया गया नहीं सो साथ संगेजी यों दूसरे देन साहिब जादेयानु कचैरी विचो ठंडे बुर्ज विच पे जया गया तेरा पोदा देन चड़ेया माता जी ने अमर्ट वेडे कंगा कीता दस्तारेस जाए और माता जी ने अपनी गोद विच लेके साहब जादेयानू जब जी सावधा पाठ सुनाया अगुल सिखो ऐसी यां मामा जे साड़े करांदे विछ पैदा हून गिया अपने बच्चयानु गोध विच लेके बानी दी गुड़ती देन गियां, बानी दी लोरी देन गियां ताई साड़े परांदे विछ परवार आदे विछ सिख़्ी बरकराण रहे गी माता जी दे जीवन तो सेद लओ के अपने शोटे साहिब जादयानू पोत्रयानू आप कंगे करके दस्तारेश जाए या त्यार किता जब दी सावदा पाट सुनाया और माता जी ब्रह्म ज्यान दी वस्ताव चठे पहरेन वाले साहिब जादे नूँ कैन लगे साहिब जादे ओ हुण अपनी शिहिदी दा समा आ गया एस करके तनगुरु अर्जन देव जी और दादा सत्गुरु तनगुरु ते एक भातर साव जी तरह परमेशर दे पाने नूँ मिठा मन दे आपा शिहिदियां देनिया हन ते माता जी ने ओस वक्त साहिब जादे अंदे सीस नूँ प्रोस देयां बचन कीता साहिब जादे ओ जदो तुसी शिहिदी दाऊंगे ना अपनी दादी मान नूँ भी साथ खंड विचनाल लेके जायो अकली नूँ ना छटके जायो साहिब जादे कहन लगे माता जी में तो आड़ी इच्छा रजा उमें पूरी होएगी यू तेरा पो नूँ साहिब जादे आनू बानी जबजी साब दापाट सुना के अरदासा करके माता जी ने जालमा नड़ पे जेया और लगपक साथ संग जी जदो साहिब जादे आए अतिहास बहुत लम्मा है समा बहुत संखेप है साहिब जादेयानू के चैरी देवच लेंदा गया और उस वक्त शिहीद करन दा फत्वा सुनाया गया के निहाम च्टिन के शिहीद करो साथ संग जीत अन बाबा जोरा वर संग जीत अन बाबा फते संग जी ने जब जी साब जी दे पाठ गम किते और जब जी साब दा पाठ कर दें कर दें नहीं उसारी गई है और जदों जिनी नाम ते आया गये मसकत का आल नानक ते मुखज लेके ती शुटी नाल जब जी साब सुम्पूर्ण होया नहीं उस्सर चुकी है साहिब जादेयानू बिहोश होयानू दिवार डिगी है शहीद कर दता ऐसा प्यान के साका है ऐसी वड़ी महान शहादत है गुरु साब जी दे लालां दी जेना ने एड़ी वड़ी कुर्बान नी देती है जिस दी दुनिया मिच मसाल नहीं साहिब जादेयाने शहीद होन तो बाद माता जी नू जाके गज़ के ठंडे बोर्ज विच फते बुलाई माता जी वहिगुरु जी का खाल सा वहिगुरु जी की फते माता जी ने अग़ों फते दा जबाब देता साहिब जादे तो अडे सरीर दे दर्शन नी हो रहे फते सुनाई दे रही है की गल या बाबा फते सिंग जी बाबा जोरा वर सिंग जी कह लगे माता जी असी अकाल गो बाना पालेया तार्न करलेया सच खंड नू चले हां तो अनू फते बलाउन आये सी ते तुसी भी साथे नाली चलो थोड़े समय विची जालमा ने माता जी नू बड़ी बेरेमी देनाल शहीद कीता कई तिहास काराने अनमधियं गल्ना लिख देतीयां के हीरा चटके माता जी ने अपने प्राण दे देते किसे ने कह देता बुर्ज तो छाड मार लई ये साथ संग जी आत्म का अध करना था गुरू की बाणि विचकते भी आग्यानी आत्म का थी है जगतक साह माता जी नो शहीद किता गया और तन माता गुजर कोर साहिब जी भी आप शहीदी दा जाम पीके कलगी तर पात्षा दी ओ दरगा सच खन दे वेच्च साहिब जादें समेथ तन बाबा जोरा वर संग जी तन बाबा फते संग जी तन माता गुजर कोर साहिब जी तेरा पोनू ए शहादत सा संधी लगपग 12 वजे तुले के सड़े 12 वजे दिने होई है तनगुरु अर्जन देव साब जी दि शहादत अमर्त वेड़े सवा पहर दे तड़के लहौर दी तरती ते तिन वजे तुले के पन्ज वजे दे वेच वेच तनगुरु अर्जन देव साब जी दि शहादत चांदनी चौंक दिल्ली विखे साथ संग्जी बारावज के चौवी मेंटते जवजी सावदा पाठ करके सत गुरू जी ने बारावज के चौवी मेंटते शिहीदी दिती है चौवाओ जो लड़ी बार कथा दा प्रवा एस स्थान ते चल रहा है मन बिर्तिनु अकागर करके कथा सर्मन करो एस स्थान दा भी बड़ा सुंदर तिहास है दीवान टोडर मल नो अते होर गुरसिखा नो साहिब जादें दी शहादत दी खबर लगी है और उस वक्त दीवान टोडर मल वजी दे दे अहल कारा नो मिले कें लगे सानू साव जादें दे श्रीर दे दे ताके असी उना दे सस्कार कर दे ये साथ संग्जी जालम कें लगे साव जादें अनू शहीद करके जिते गुर्दवारा बवान गड़ है एक चैरी दी फसील तो बाहर सी ये अस्थान के असी तो उननू बाहर सिट दिता है पर सस्कार करन वास्ते तो उननू जगा मुल्ख रिदनी पवेगी औस वक्त जालम वजीदे ने शर्ट रखी के जिननी जगा साहिब जादें दीया te माता जिदे स्शकार ले चायी दीया सुने दिया मोराम्शा के ओ जगा दिती जाएगी दीवान तोडर मन ने वजीदे दा जो शर्ट सी औस नू मन के ओस वक्त वजीदे दे अहल कारा नाल एस अस्थान ते आये जो दो जंगल दे रूप विच सी जित्थे तन्गुरु गर्ण साथ जीदा प्रकाश एथे मूरा मशाईयां गईयां माता जीदा अंगीठा खबे हाथ है इथे भी मूरा मशाईयां गईयां बजीदे दे मान विच लाल चाया, कहन लगा जे जगा चाही दी है, तो मोरा खड़ियां करके जगा मिलेगी, साब जादे आंदे सस्कार वास्ते, माता जीदे सस्कार वास्ते, साथ संग जी मोरा खड़ियां कीतियां गईया, जिन्ना कर दे विच तनप्यासी ओस गुरू के लाल ने दीवान पाई टोडर मल ने सारे लिखे ला देता, कोज मोरा कट गईया, बजीदा पुछदा एहलकार पुछदे है, टोडर मल तेरे कोड कोज हुन बचया, ए बचन महापुर्ख दमदमी टिक साल दे चौद में मुखी, अमर शीहिद संत ग्यानी जर नेलसन जी खाल कोड बचया है, कहन लगा, की बचया ? कहन दा अर्दास है, मैं गलवि pesar पल आपा के साहिब जा दे हैं माता जी दे चर्णा विच अर्दास करांगा के मेरी सेवा नेपरे चड़ जाए, मेरी पातुन साहिब जादे अते माता जी टकणगे, साथ संग जी एस अस्थान दे समने खड़ो के, दीवान तोडर मलने अक्खां विच वैराग चल रहा बार बार, हो रहना सकां बिन देखे प्रीतमा मैं नीर वहे वह चल ले जी ओ, जोड़के साहिब जादेयां दाते अंत आरके, माता जी दाते अंत आरके अर्दास कीती, के साहिब जादेयो माता जी मेरी पात ठको, मेरी सेवा के ते दूरी न रह जाए, मैं सुम्पूरन सेवा कर सका, संगत जी ओस वक्त जोदो अर्दास करके मत्था टेकिया, अपने आ जी ने कौतक वर्ताया ओस्तो मां दिवान टोडर मल अते होर गुरू के लाला ने साहिव जादे अंदे पुवित्र स्रीर माता जीदा स्रीर एस अस्थान ते लिया के जित्थे तन गुरू गरंच साहिव सच्चे पाथशा जीदा प्रकाश है एथे तन बाबा जोरा वर संग साहिदा तन बाबा फतेर संग सह जीदा आते माता जीदा जो अंगीठा है खबे हथे थे माता गुजर को और साहिव जीदा सस्कार कीता की तन सोला पढ़के अर्दास कीती और सारा दिन सारी रात पहरा लाया दूसरे दिन साहिव जादेयां दाते माता जीदां की था खठा करके इन अस्थाना थे थले डूंगा टोआ पूटके थे इसमार देता गया स मैं एक बेंती कर देयां, कई गल्लां गुम्रा कुन परचार किता है जान्दा, अखे दिवान टोडर मा लेच्थों साब जादेयां दा अंगीठा, माता जी दा अंगीठा अपने नगर ले गया सी, नहीं पाई, जदों महापुर्ख बाबा हर्बान संग जी ने सेवा लिए गागरां ते माता जी दा अंगीठा गागरां दे विच एसे अस्थान ते डुंगी थां ते संगता ने दर्शन कीता सी, एस करके साब जादेयां दा माता जी दा अंगीठा इत्थे ही है, किते भीनी दिवान टोडर मल लेके गए, मगरों गुरू के खाल से ने एस अ कविचन केल पाके साथ संग जी एस गुरू के इना साहिब जादें दे शिहिदी इस्थाना ते लेके आया और तन बाबा बंदा संग जी बहादर ने बड़ी प्यान को उसनों उस किते हुँ पाप दी जुलम दी सजा दितियते मौत दे काट उता रहा उस वक तन बाबा बंद संग जी बहादर दी दे नार दमदमी तक साहब दे पहले मुख्य अमर शिहिदी और तकस्री दमदमा साहब दे पहले रहते दार ब्रह्न ग्यानी बाबा दीप संग जी भी नार सन पहला इन्ना सिंगा ने फतेगर साब जाके जेडियां साथ संग्जियों उट्टा जिनियां खून ना लतपत सन ओमे खिलरियां पईयां सन के चैरी टह चुकी सी क्यूंके साब जादें दी शहादत तो बाद ऐसा पुचाल ऐसा तुफान आया किसे नुए ते रेना ना पाया फिर सिंगा ने ओ सारी जगा साफ करके थल्यों साहिब जादें दा शिहदी इस्थान कड़के ओ इट्टा डिडियां सन जिना होते वित्र खून दे शिटे पए होई सन ओमे निशान लगे होई सन नौ साल दा रसा कोई बहुता लंबा समानी होया सी नौ साल बाद तन बाबा दीब सिंग जी बाबा बंदा सिंग जी बहादरी ना सिंगा ने मिलके साहिब जादें दे शिहदी इस्थान ते उना इट्टा नू लाके ते होर इट्टा लाके साहिब जादें दा शिहदी इस्थान थड़ा साब बनाया और कड़ा परशादी द हांद दा नाम नी रहन देना ए गुरू के अस्थान दा नाम साहिव जादें दे नाम ते रखो ता बाबा बंदा संग्धी भादर कें लगे बाबा दी तुसी कलगी तर पाथ शादितों गुर्बानी दे अर्थ पड़े हैं सिक पंथ दे सब तों वड़े विद्वानों तु सिदसों ता बाबा दीब संग्धी करें लगे सत गुरां दे शोटे लाल बाबा फते संग्धी दी महान कुर्बानिया सत साल दी उमर वेत एस अस्थान दा नाम फते गड़ साम रखो ओदों फते गड़ साम नाम रख्या गया और फेर संग एथे जोती शुरूब साहिव आ जोत शुरूब वाहिगरू पर मेश्रदा शुरूब सन ते वाहिगरू दे विच्ची अज दे दिन और कल तेरां पोदे दिन उन आने लीन हुना किता महान शीदियां दतियां ऐसे महापुर्ख ब्रह्म गयानियां दी शीदी दी जाद विच खाल सारी अपन बड़े प्रोसेनल हाजरियां पर रहे हां आओ लड़ी बार कथा तन गुरू नानक देव साब सचे पाथशादी दी पावन पुवित्र मारू राग दे शब्दां दी कथा चल रही है Maru rag भी सूर में बह्दन जोदे यांद कार रहाग है जोदो सूर में जंग नूँ चड़ेया करते सादब तो साथ संग जी गवईये कह लो प्राने समया विच गुरु काल तो पहला लश्यकर करदा जोदो सूर में जंग नूँ चड़ दे सन ओदो फिर जड़े गवईये लोग सन सूर में आंदे विच जोश परनवास ते मारू राग गाया कर दे सन जड़ा सूर में जोदा मारू राग सुनके जंग नू तुरदा ओ जाता जंग जितके मुडदा जाँ शिहिदी दे के संसार तो अपना तरमदा और जस खटके एस संसार तो जंदा ऐसा महान ए मारू राग है तनगुरू अर्धिन देव साब जी ने ए मारू राग सन नू भक्ष कीता है सूर भीरता बहदरी साड़े अंदर पैदा कर्ण वास्ते एस करके सचे पाथशा मारू राग देवित तनगुरू नानक दे महराज जी पहले पाथशा ए पावन प्वित्र शब्द उचारन कर रहे हैं सोल मा शब्द रंब हो रहा है आप संगता मन भिरती नू अकागर करके कथा सर्वन करो एस संसार दी रचना मेरे वाही गुरू ने के में किती है ओ सारा जिकरसत गुरू डी कर रहे हैं आपे आप उपाए ने राला मारू रांग पिछ पहले पात्षाव फर्मान कर दे आपे उस वाही गुरू ने अपने आपतों अपने द्वारा ये सारा संसार उपाए पैदा किता है पैदा करके फिर आप ही एस संसार नू साज के आप नराला नरलेप भी रह रहे हैं आपी न अप साधियो आपी न रचिव न आओ दोई कुदरत साधियो कर आसन डठो चाओ। देखो साथ संगधी संसार वीच जमन मरन है, संसार दे वीच हर्ख सोग है,ाप संसार दे विच मित्तर सत्र है पर वाहिगुरू प्रमेशर ने आप ही एस संसार में उपाई पैदा किता है रोगी जोगी पोगी सोगी एस सारे तरह देजी वोस मेरे वाहिगुरू ने आप ही पैदा किते है पर सारा कुछ बढा के फिर आप निराला वक्रा होके नरलेप होके अपनी रचना दे विच आप ये पेद रूप विच वर्तदा है सचा थान की योदे आला दे अलू वाहिगरू परमेशर ने सचा थान अपने रहन दा केडा बनाया सत संगत आज साथ संग्त डेड़ी कर रहे हैं न यह वाहिगरू पर में शर्दा थाँ है टकाणा है साथ संग्त स्थान जगमंग नूर है लख लख ससीर पान करन ठुरूर है बैकूंट नगर जहां संत वासा जित्थे संगत वस्दिया उपाई हरीदा वाहिगरू परमेशर दा था सच खंड है एक सचा था वाहिगरू ने संगत रूप था बनोना किता जित्थे उदा नवास है विट संगत हर प्रवसे दियो वाहिगुरू संगत देविच वस्दा है और एसे इतना सचे प्रमेशर वाहिगुरू ने मनुखा तन देविच अंत करन दी अंदर अपना थांट काना बनाया होया है दसमें द्वार देविच भी अपना थांट काना बनाया होया है ऐसा हो वाहिगुरू परमेशर द्यालू है और सारिया थामा नो वो सच्चे वाहिगुरू नहीं बढ़ाया पैदा किता तर्थी तो लेके समान तक जिन्या थामा ये सारिया वाहिगुरू दिया साजिया हुईया हन किता पुसाओ एकोग वाव एक बचन आली सारे संसार नू बढ़ा दिता है एकोग हम बहुत से हमा परजाद आयते कि तो मैं अनेक हुमा कहने एस तरह एक बचन आली संसार रच दिता ऐसी मेरे वाही गुरू परमेशर ने संसार दि माई की रचना रची है यो ये सारे था उस वाहिगरू दे बनाय होए है और सच्चा वाहिगरू आप बड़ा पारी द्यालू है और साथ संगजी जीव के में साध्ये है पाउन पाणी अगनी पाउन हवा पाणी ते अगनी ये देड़े पांज तात्य न पाउन पाणी अगनी अकाश तरती ये पांजा तत्तां दा बंदन पाया होया है जीवानू ते संसार नू रचन वाहिगरू ने पाउन भी रचिया पाणी भी रचिया ते अगनी भी बनायी है इना दा बंदन पाके सारे अनु जोड के फेर एस जीव दी और एस रिष्टी दी वाहिगुरू ने रचना की तियाग ते पाणी दा समेल नी पर वाहिगुरू ने पंजा तता ना समेल कर देता अपनी कला नाल अपनी शक्ती दे नाल जीवान दे अंदर भी पंजे तता नु एकथां ते कठे करके साथ देता है ऐसा वाहिगुरू प्रमेशर है पौन पाणी अगनी का बंदन पाके इन अनु सारे अनु मेल के कठे करके काया कोट रचाएदा जिथे स्रिष्टी रचिया उथे काया रूप किला शरीर रूप कोट किला भी रचया होया मेरे वाहिगुरू ने ऐसे तरह साथ संगजी पौन हारी जिमे पौन नरलेप ऐसे नरलेप महापुर्ख गुर्मक पानी दी तरह सीतल सुबावाले अगनी द सम्तerson कित के अगहितं ő दिटीरा निर्खोव रहन वाले ऐसे भी थी यू मेरे वाहिव्यू ने देहां श्रीर ऐसे केरे प्रमेशर ने रचय बनाय होगे आज लव कार्था पे थापन हारा थापन वाले बनोन वाले ने नव कार्था पे अब आप नव गोल का नव इंद्रियां ओस वाहिगरू ने स्री रूप के लिए दे अंदर थापना बनोना कितियां हान दस वैवासा अलख अपारा दसमें द्वार विच कहलो, अंता करण विच कहलो, नौ दरवाजे परग्ट किये, दसवां गुबतर खाया, यो उत्थे वाहिगुरू ने फिर अपना नवास, अपना तक्त बुनोना किता जित्थे आप वस्दा है, जिनू चेतन दी लाड चौमुखिये दीवेवर्गी भी विद्वन्ना ने मन्नी है, एस करके दसमें द्वार विच जिसनू मन बनी करके लख्या न जाए, पर किर्थी द्वारा जिदा अंतनी पाया जा सकदा, ओ वाहिगुरू इना दे विच्ची आप वस्दा है, श्रीरा विच भी और संसार विच भीू। विच्ची दे अंदर, गुर्मक मैल न लाएदा, और जड़े गुर्मक है, उनानु फिरे संसार दी जिन्नी भी मैल है, ओ मैल दी उनानु लगण दंदा, ओ एस माय की रचना तो, फेर नर ले प्रिंदे हन, एस एतरा पांध ज्ञान इंदरे, शेमा मान सात्मी भुद्धी एस सात स्रोबर हन, इना देवच अपनी किर्पा दा नाम रूप, गुर्मकान नाम रूप निर्मल जल परेया हुया है, इस करके गुर्मकान उमाय दी, हमाय दी, वकारा दी, मैल नी लगदी और नर ले प्रिंदे हन, राव सास दीपक जोत सभाई, राव सूर्ज सास चंदरमा ए दो दीवे, वाहि गुरू ने दुनिया नू चानन देन वास्ते बनोना किते हन, सभाई सारे थामा देते, ए सारी थांते लोप्रकाश करन वास्ते बनाये साध्ये, आपे कारवेख वड़याई, वड़याई दा थे थे इच्छा है, वाहि गुरू आपी संसार नू करदा है, बनोदा है, फिर आपी अपनी इच्छा देनाद एस पसारे नू बेखदा है, तकदा है हमेशा वास्ते सारी सृष्टी नू, जोत सरूप सदा सुख दाता, ओ जड़ा सत चित अनंद जोती सुरूप वाहि वेवानूं जिने सरी उप मकान दता, जिने खान वास्ते पूदिन दते, रैन वास्ते दुझे मकान भी दते जे परसाद बसे सुख मंदर, तिसे ते आई सदा मन अंदर जे परसाद घ्र संंसुख बसना, आठ पयर शिमरोत तस रसना, ऐसिया महान उवए गुरू ने तूप सदधा इसोख देन वाळा है शुका दा स्रूप नहीं रेsın। एसा दिदा सार्य है दाताbell आ कि टुख मैं इनिया दाताँ ऋचित जोती पन चुदा नूधा स्पित अनुध। झीमघा प्रमका देश्वा, निम्ट रिर्देश। एसी वडियाई वाहि गुरूदे दर्तों अनु प्रापत हो या प्रमेश्र ला रूप होन दी गड में हाट पतन बापारा दिमें साथ संग जी गड किले बनाये जान दे है किले आदे विच फिर हटियां ते पतन बजार और बपार करन वाले भी सारे बपारी आके बपार कर दे है एसे तरह संसार रूप किला है और जिनने जीव हन एसारियां हटियां हन और एसे तरह संसार जिनना भी है सारे पतन शैर हन बपार करन वाले एसे तरह अंत्री पाव है गड में हाट पतन बादारा सरीर रूप किला है इंद्रियां रूप हटियां हन और शुब गुणा रूप शैर है गुर्मक प्यारे माहापुर्ख गुर्सिख वाहिगुरू दे जड़े प्यारे और बपारी बनके शुब गुणा दा बपार कर दे है गुर्मका ने तान दे व माँनू ते आग दता त ये शुब गुणा नू गृहन किता है ऐसा देद येंदर आसा बपार किता है नौ गोल का जेडिया हन एह अटिया हन पाव नौ गोल का नौ ज्यान इंदरे करम इंदरे अखां कन नास का जुमान एस करके ए सारिया हटिया बढाया हन और पटन शुब गुणा दे बिडार है और ए गुर्मक जेडिया इन अविच्च शुब गुणा दाब पार कर देया ल पूरा तोल तोल है वनजारा वनजारा सारया तो वनदा जो वाहिगरू परमेशरा पूरा तोल तोलदा है सारया नू सोख जीवान दी प्रारबद नू सार दन्दा है जे कुई पाप करदा हुना दे पाप दा फाड़ूना नू दन्दा पूरा तोल तोलदा कदे भी काटनी तोलदा ऐसा बनजारा वाहिग्रू परमेशर है जान जिना ने पगती दी करनी कारक माई है सेवा दी करनी कारक माई है सत्संगत दी करनी किती है वाहिग्रू परमेशर उना लिकिड़ा वड़ा बक्ष शान्दा दाता मेरा वाहिग्रू रेम तरना नवाजदा है गुर्मानी देविच फरमान है के सचे पात्षा फरमान करदे है पत्त पावन हर बिर्द सदाएक तिल नहीं पन्ने काले केंदे एड़ा पापियानू पुवित्र करन मिला वाहिग्रू है इनना हसाब रखदा दुनिया दे पारी दुनिया दे दुकान दार हेरा फिर ही कर सकने है परमेशर कदे भी किसे नलवद कटनी करदा ओता जे किसे ने तल जिन्नी भी कमाई किती है ओस्ता भी फढ़ दन्दा एड़ा पापिया नू पवित्र करनवाडा है फिर पूरा तोल तोलदा है कदे भी काटनी तोलदा जे कुई पग्ती दी कार्क मौँ दा उनान पूरा तोल नाम दी दात ब्रह्म ज्याम दी दात बक्षदा जे कुई पाप करदा ताउना नु जमा दे बस पहना पहनदा इस करके मेरा वाहिगुरू पूरा तोली तोलदा है नियांदी तक्डविच और इडे वाहिगुरू दे प्यारे है ओ पाई नाम रूप रतना नू वसाहे नाम लेंदा है ख्रीदन दा है यो ओ आप ही लेंदे है ते दंदे है सोदा जनों करीदा कीमती वस्तुआ देखे दुज़े कोणों होर कीमती वस्तुआ ले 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 दियां जाँ मेरा तन लेले ले दा इस करके गुर्म खाने नाम रूप तान नू वसाहे लेंआ किता है और अगणा नू छड़ना किता है आप पे कीमत पाएदा आप यो किसे दी करनी पगती दी कार नू वेख के कमाई नू वेख के कीमत पौँदा है आप जो उना दी इच्छा हुं दी पूरी करदन्दा नाम दी सेवा दी पगती दी कार दी कीमत पाके पूरा तोल तोल दन्दा इच्छा पूरी करदा है, ऐसा वाही गृु वो सारें दी कीमत पाउंदा है, किसे नुए अपने धर्तों खाली नी डाण दन्दा, कीमत पाई पावन हारा, पौन वाले परमेशर ने संसार दी कीमत संसार विच स्वास पाये है, जीवा विच गुण पाये है, एस करके रोधी रिदिक पाया, एस करके कीमत पाई पावन हारे पौन वाले वाहि गुरू ने, सारे धीवां दी द्योध्यू करनी है, द्योध्यू किसे ने कारक माई करमा वे परवाहा पूरे पंडार है, इच्छा तो रहत है, पारोदे पंडारे सजाई परे रेंदे हान, वे पंडारे कदे मुक्दे नीहान, तिचर मूल ना थुडी दो धिचराप किरपाल, सब्द खुट बाबानान का खाहे खर्चतनमाल, सारे गज के आखो सतनाम सिरिवाह। लखाई संगता इत्थे आरियां, तिन सो साल तोत्ते हो गईयां, किन्ने इत्थों गुरु करदे सेव, कोई भी पामे आ जाए, शर्दात आरके इड़ावियों दा, इनने पंडारे परे, दोद वाले अनू, दोद पुत्रावाले अनू, पुत्तर, रोगियानू तंद ऐसे पंडारे साव जादे, अतोट पंडारे साव जादेयां ने चलाए हो एया, इनन अस्थाना देते, ते एक गुर्म खो हो है, जेडे निशकाम आके साव जादेयां दे चर्ना, वाँच सेवा और सिमर्न कर देया, उन आनू भी साव जादे किर्पा करके, नाम जपनवा आनू नाम दी दात, निशकाम आनू ब्रह्म ज्यान दी दात, ऐसा साव जादेयां दा तोट पंडारा चल रहे है, के बेप्रवा ऐसे गुरु के लालते माता जी, और कोई इच्छा नी रख दे, के सादी कोई सेवा करेगा, ताही उनू दातां देयांगे, कोई इच्छा दातल देन वालेयां तो रखी होई, जो कोई आके मंग लेंदा, आप आमें कोई सेवा नहीं भी करदा, कोई गरीव तन भी निच्डा सकदा, साव जादेयांदा अर्तोट पंडारा है संगत जी, एतो साव जादे सम दियां चोडियां पर रहे हैं, पर आप बेप्रवा बे शक्तियां उननों आप ही ले के वाहि गुरू ने ता अर्न कीता हुया है, गुर्मक किसे बुजाएगा, किसे गुर्मक नों अपने सुरूप दी सोजी करूंदा है, ओ कोई विरला गुर्मक हुंदा, जग में तुम कड़ी है, विरले के जड़ा खना संत साद ब्रह्म ग्य करनीक वाहि दंदा, पर गुर्मक गुर्सिक बानना बड़ा कठन है, साथ संग दी, तानगुर्न आंकसा माराजी ने जदों बपारी नू वेखे आशी ना सौदा बेच देनू, कोले बठाके पुछे आशी के की बेच दां, कहन लगा जी, फोड़ा पसारी दा समान, लून तेल आदक मसाले बेच दां, मारा केंदे केडे बटे अनल बेच दां, कहन दाजी आँ बटे आँ जाना दी तरह पुछ दे, कहन दे आँ बटा किनने पार दा, कहन दाजी ये सेर दा, आँ दो सेर दा, आद सेर दा, कहन दे सब तो शोटा बटा केडा, कहन दाजी ये पाया, माराज हाथ बितले के केंड लगे तन गुरू नानक साब केंडे ए पाईया तन्य दिने अपने आपने नीमा आखवाया सब तो छोटा आखवाया ए तन्य वड़ा बननू हर कोई फिरदा पर पाई छोटा बनना बहुत कथना है हमेनु मारना बड़ा कथना है वड़े आई दी इच्छानु मारना बड़ा कथना है एस करके गुर्मक पद्वीनु पाउना बहुत कथना है गुर्मक शब्द कह देव संत कह देव ब्रह्म ग्यनी कह देव कोई अर्थ है इस करके जड़े गुर्म खान मुखी गुरां द्वारा उन अनु वाहिगरु अपने सत्यत नंद शुरूप दी सोधीक राके अपने विच्च अपेद करलेंदा साहिव जाद्यानु अपेद करलें सदा वास्ते हर का सेव कहर ही जेहा पेद ने डानु मान सदेहा पेद वस्तू कदे वक नहीं हुंदी साथ संगजी अपेद मिली रिंदी है साहिव जादे सदाई वाहिगरु वेच्च अपेद हन ते सदाई हाजर नाजर हन एस करके गुर् पाच्चित अनंद दा ज्यान बक्ष दन्दा है। नदर करे पूरा गुर पेटा। इना ते वाही गुरु किर्पा दी नदर कर दन्दा उना पूरा गुरु तन गुरु गोवन सिंग साहिब जी जैसा सत गुरु मिलदा है। गुरु देजी लोड होवे, गुरु पी ये देहा होवे, जैसे दशमेश पिता माता गूजरी के लाल जी, वार पर वार चारों बच्चियों को हाय देवे, देश काउम उत्तों जावे वार कुर्बान जी, अम्रत दा सुमा होवे तब दे हिर्दयान उठार देवे, संतां द खाल साजी, कोई हनने दी, कोई बनने दी, एमी कोडी-कोडी दे खंडीयां दे मगर लग के अपना जीवन, कोडीयां दे पाग वा रहे हैं, सच्चा सतगुरु छट का मानम कोई बंदेदा बंदा, तन गुरु गरंद साहिब जी जैसा सतगुरु नी सानु मेलना, देशां इर पगंबर होए किसे ने अपनी संतान अपनी परजादे उत्तों दी तरमली नी कुर्बान किती इबराहीम ने खुदा अग्य बेंती किती के हे खुदा मैं तेनु कुछ पेटा करना चौना सब तो पहला पगंबर सी मुसल्मान ना दा मैंनु हुकम कर अकाश बानी होई इबराहीम तेरे कुड़ों पेटानी दिती जानी एस करके चोपी रह वाही गुरुदे प्रेम दा कोज जलबा होया सी जिना गुर्म खानु नाम जब देया पक्ती कर देया वाही गुरुदे कोज जलबे नाम दी अकागरता नाम दार बहुत कठन है, कहुनान का जर्जन जरया तिसी को मना आवत, जर्ना बहुत कठन है, महराड़ सावी किर्पाकर, बन्दा थोड़े-थोड़े चमतकार वेक के डोल जन्दा, फोड़े-थोडे फुरने पूरे हून लग जान, बन्दा फेर भी डोल जन्दा, अपनी पूरा क्र बनाद वे, सारी तर्ती नू सोना बनाद वे, और काल नू अपने दी हिन कर लवे, इन्नी शक्ती वाड़ा वी जेकर मिल जाये, तामी सिखा ओ सुत्ते कदे पती जणा नहीं है, अपना था छोटियां छोटियां गल्ला मिची मगर लग जनने हैं, करना मनना कोर तू मेरा चेल करनबाले यंदे, मगर तुरे फिर देयां, साभ जादे यंदे चरना मिच आओ ना, कोई दुख है, कोई तकलीफ है, कोई कस्त है, तन बाबा जोरा वरसंग जी, तन बाबा फते शंग जी, अमर्शीद, तन माता गुजर काओर जी दे चरना मिच देख कर आओ, देग नहीं करा सकदे पता से टड़ा देओ पता से भी निए करा सकदे देद पता से करा सकदे मत्थी टेक लो हत डोर के बेंति कर दो के साब जा दो साड़े आbab दोख कट देओ साड़ाんな के साड़ू एष दर बार तो बार निकल ने असाड़ सदी इच्छा पूरी हो जाए और साब जदे कर देया है रेमतन नवाज देया है फिर जिना कोड़े एड़े वड़े गुरु के लाल इन्या बक्षशां करन वाले हाज रहन और जुगों जुग रहना उना देदर छड़ के पाई हो रहां देदर दंबिया पखंडियां दे क् एस करके गुर्मख बनना है गुर्मख दी वस्था ता बहुत वड़ी है गुर्मख ता मुक्त बपड़ी पी ज्यानी त्याग है मुक्ती नुभी बपड़ी तोच सम्झ के त्याग दंदा एस करके गुर्मख संत अनबाबा जोरा वरसंगी ता अनबाबा पते संगी ते मा ब्रह्म ग्यानी संत अन बाबा जोरा वर संग्धी तन बाबा फते संग्धी माता जी पूर्ण संत संग्ध कहन नूता जना खणा में अगे भी बेंती किती है को हाई जंदा पर बनना बड़ा कठना है मारा केंदे इस जुग में विर्ला को ब्रह्म ग्यानी जे हम में मेट समाए केंदे जिने हम में मेट लेया ना ओ कोई विर्ला ब्रह्म ग्यानी है हम में वाले ब्रह्म ग्यानी ता बड़े तुरे फिर देया है कहोना भी सुखा कहना भी सुखा ब्रह्म ग्यानिदी वस्था किया पाणा मनना ते पाणा के ने मननेया साब जाद्याने मननेया माताजी ने मनननेया जे चौंदे थोड़ी जी शक्ती फुर्णा करन्दी देर सी साब जाद्यानू दिले दे तक्स दिया जणा पुट सक्देशन फुर्णा करन्दे नाली जाल किने था माणदन आश कर्दन दे हैं फुर्ना भी हो नहीं किता इनना पाना मिठा करके मने यहां तेयitterा पाना मिठा लागलेंहर नैंपदार्ध नश्वाध कमंग सोँ कि जदों तो शिहिदी लुजिति हो ही Cum पर अपने खात्र नी इन्ना भी फुर्णा नी किता इन्ना वाहिगरु दे पाणे नू मिठा करके मन्निया एस करके गुर्मखानू किसे नू किसे शबद देड़ा पाव है न किसे दा मतलब कोई विरला कोई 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 गुर्मख है जिन्नू वाहिगरु अपने शुरू ग्याद करूंदा है नदर करे पूरा गुर पेटा और जिना ते वाहि गुरु नदर करदा और पूरा गुरु में जन्दा एस करके पाई सच्छे सथ गुरु दसं पाच शेंद दर छटके हमीन हो रहां दे दरे तुरेया फिरया करो ऐसे गुरु वर्गा दर नी मिलना देड जन्दार नमारा भीत एस गुना यह बड़ा पारी जन्दार जालमैं जिंद एर बहरी हैं गलशियिक में पूरा गुरु मिल गजन्दाना उना टेकल कर देडम नी आ सकदा उना पेटनी मार सकदा क्टार थे बर्षी नल पेट मारी जन्दी है न WAर्शिया है के तका मारके नरकां विच नी सिट दा जामुना नू फिट तका मारके नरकां विच नी सिट सकदा जिन आंदा पूरा गुरु है तान गुरु कल्गी तर पाथशा दी दे बचना ते हास विच जिक्रोंदा चपंजा करोड खाल से दी मुक्ती करनी है सचे पाथ्षा ने अंव्रत शिकाश का के सुद आई कर करके अंव्र शकन तो बाद कोई टले आई हो गई दवारा फेर गुर्षिखा दे करे जानम देन गे फेर अंदरों फुर्ने सु फुर्न करोण गे गुर्मत गुर्षिखी वाले फेर संदत विच जाएगा, गुर्सिखी तार्न करेगा, गुर्सिखी कमाएगा तो उच पंजा क्रोड खाल से दी मुक्ती करनी है सत गुरु कल्गी तर पाथ्षा ने जुमे वरी चकी है कोई दुनिया दा पीर गंबर अवतार होया जिने अपनी उम्मद दी जुमे वरी चकी होवे एक कल्गी तर पाथ्षा मारे केंदे जीदिया रगा मिच इक वेरी अमर्त नंग्या उन्हों असी मुड के नरका मिच नी पहन देना आखो पाई वाही गुरु ऐसी किर्पा मेरे सत गुरु कर रहे है जामु ना दे निडे नी आ सक्दा जो जल अंतर कमल बे गासी जमे जल दे वे चुपाई कमल खिडदा है ते बड़ी खुश्बो दंदा है आप पे बिगस्त आए दा इस तरह इंजडे गुरुमख है गुरुमखा दी वस्था दा दे है संगत रूब जाले जाम प्रेम रूब जाले वे चोना दा हिर्दा रूब कॉल जेड़ा खिड़ जन्दा है करना मुत्ता मेत्रीदियां पंखडियां हन पक्तीदी मैं कै इस करके ओ गुरुमखा दे अंदर नाम रूब जल दे अंदर हिर्दा रूब कमलूना दा खिड़ जन्दा है और आप पे बिग्स ते आइंदा होरो वाहिगरू बिग्स प्रसन होके आप की किरपा करदा नाम दी दात ऐसी नाम दी दात के अठे पहर उनांदी सुर्त जुड़ जन्दी है ते आन जुड़िया रिंदा अठे पहर सास ग्रास जदों कावल हिर्दा खिड़ जाए महां पुरुक्संत बाबा जर नेल संग जी तो दासने बचन सुने सी अब असी संग अनल बचन कर रहे सान केंदे ज़ों हिर्दे विच नाम वास जान्दा ना जिनु कैद अधे विर्दा कबल खिड़ गया पा सिद्ध ही कैल ये जदो हिर्दे विच केंदे नाम वस जन्दा सिंगा ने पुछया निशन्नी की है केंदे पाई स्वासा विच ते ग्रास विच वाहिगरू नाम चल पेंदा केंदे होर की निशन्नी है संत केंदे पाई दूजी सब तों बडी निशन्नी है जिना दे हिर्दे विच नाम बस जन्दा नाम दा प्रवाज चल जन्दा उना दे अंदर काम दा वकारां दा मुण के फुर्ना नी उठ दा ओ फुर्ने रोक जन्दे वकारां दे ऐसी किर्पा माराद कर जन्दे आन हिर्दा भिग्स खिड जन्दा इमें कबल खिड दा इमें ह गुरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू वही गुरु नाम दी अमर्त रूप तारा नू, नाम दी वर्खा नू बरसाउंदा है, वही गुरु । नाम रतना नाड़ों, लाला नाड़ों, एसे तरह हीर्या नाड़ों पाई अमोलक है, एसे तरह गिड़ा रतन है वेराग है, जवेहर ज्ञान है, लाल प्रेम है, पारावार तो रहत है, इदा अंतनी पासकदा हूं, सत्गुर मिलेता पूरा पाई अरे नाम अमर्त दी तारा, उना दे हिर्दे रूप तर्तीते वर्स दिया, जिन आनूं पूरा सत्गुर मिलदा है, इस करके जिन आनूं पूरे सत्गुर मिलगे है, उना ने की प्रापत किता है सत्गुरां तो प्रेम पदार्थ पाए दा, प् मन जा इस प्रेम कीद्म क्यों होती साथ रावन होते सो रंक्न जिन सर दीने 円 मे री आओ प्रेम घेडता साम जदेने खेडी है मैं तो परहोजाना ही प्रेम धी अवस्था है असली प्रेमपदार्थ जनमपदार्थ घ्यानपदार्थ मुक्तपदार्थ नाम पदार्थ जिमें तर्म अर्थ काम ओख है इमें एवी पन्य पदार्थ है प्रेम पदार्थ नाम पदार्थ ज्यान पदार्थ मुग्त पदार्थ ते जन्म पदार्थ एप अगांवाले अनू प्रापत हुंदे है प्रेम रूप दार्थ सत गुरुदे दर्तों प्रापत होंदा है अमुलो और इना प्रेम पदारत अभी अमुलक आंब जन दा सावजाद्या नू परापत हो गया सी तन बाबा दीब संग दी अमर शहीद पाई तारव संग दी पाई मनी संग दी ऐसे महापुरका नू प्रेम पदारत त सी मिलया होया मोल क जीवन बन गया उनागा खूल कुन अमोल वा पार अमोल पण शुब्स नुब्स, फूल प्रिरंप भार्ण जिवन बन गयाउन्टर घुड़ której रग लेंदे याया काई ऐन का सब्ञेरव से पूरातलो उन अनु प्रेम्पदार्थ द्वारा प्रापत हम दियां हान सच्चे कावापारी होवा विड सच्चे नाम दे वपारी सौधा करन वाले गुर्मख सच्चो सौधा पाएदा सच्चे सत गुरु प्रमेशर दे दर्तो नाम रूप सौधा प्रापत कर दे शुब गुणा दा सौधा पौंदे हान वस्तुऊं, सच्चा सौधा विर्ला को पाए, अच्च दा बपार करनाले बथे रहे, दुनिया दे सोख मंगन वाले, नाम रूप सौधा कोई विर्ला ही पौंदा है, बाबा करम संग दी होती मर्दान वाले कोले को गुर्म खनाम बाबाडी मिलेना डाक्टर पाई वीर संग दीने बचन लखेया, कैंदे जदो आये, सिंगा नू कैन लगे, जड़े सिंगा आये, सनू नू बलाओ, लब के लियाओ, लब के लियांदा, कैंदे पाई काच दा बपार करनाली दुनिया तुरी फिर दी है, ये हीरे दा बपा सिया, गुरहाच तरियो मेरे बाद था, इस करके सच्चा नाम रूप सौदा, हीरा रूप वाहिगरू दा नाम रूप सौदा, ए धात, ए बस्तु, कोई विरला प्रापत करदा था है, महराज निक्या जग में तुम काड ये विरले के ही के, पूरा सत्गुर मिलाय मिलाये, इना चर पूरे सत्गुरू नी मिलदे, उना चर पूरे सत्गुरां दे मलाये, तो बिना वाहिगरू नाल नी मिलेया जन्दा, अधूरे ता पाई, आप भी दोब देया, ते दुझ्यानू भी दोब दन्देया, गुर्मख होय सो हुकम पशान, लेडा गुर्मख बन जड़ा हो गया, गुरू दी किर्पा नाल जड़ा मिल गया, जन्दा मलाद ता, ओ भेर हुकम दी पशान, हुकम दी पशान की या हुकम दी रजा वेच रहना, ते जो बरतारा वरत्रिया, ये वाहिगरू तेरे हुकम बिच्च है, पाहितारू संग जीदा खोपर ले रहा, संगा ने पुछया तो अड़ाखो पर ले रहा, कोई तकलीफ, कहन लगे भी सातगुरां दी हुकम दी रहा, तकलीफ का दी है, कहन दे दृष्टा पाद वेच बैठे है, दृष्टा दृष्ट दोव पदार था, एक पदार थोंदा, एक देखनवाला, कहन दे वाहिगरू वेजिए खेडनों देख रहे हैं देखनवाले बनके, एस करके पाई, गोर्मख देडा वाहिगरू दे हुकमनू पछान का समझदा है, पाव आहिगरू दी रजा विच रेंता है, माननैं हुकम समाएदा, वाहिगरू दी रजानू मन के, नाम जपन रोप हुकमनू मन के, फिर की हन द खुकमी दिविच अपेद हो जन्दा, ओदे विच लेन हो जन्दा है, खुक में आया, खुक म ऐसा हुकम समाया, और हुकम दिविच गुर्मँ ल्दी दृष्टि कैसी हुंदी है, ओक और दुर्षे में आचया जेवा रहे, अफे हुकम दे भिच है, जड़े जा रहे है यह भी हुकम दे विच्च है ते जड़ा समाया मिले अपेद होया ओवी वाहिगरू दी हुकम किर्पा दे नाली हुकम दे विच्च हुकम किया वाहिगरू दा नाम वाहिगरू दा नाम जदो आ गया प्राप्त हो गया फिर हुकम समाया फिर वाहिगरू र वाहिगरू दे प्यारें दिरिष्टी है कि जिनना जगत पैदा किता है दिस रहा ए सारा वाहिगरू दे हुकम पैविच अगन वह सदवाओ पैविच चल्ला लख द्रियाओ ए सारे हुकम दे विच्ची पाया पैदा किता है हुकम दे विच्ची वाहिगरू ने सुर्ग मनाया देवतियां देरें वाला मच्छ मात लोग पै आला पताल लोग पुन्न दा सोखपो गुन्वाले देवते डिड़े को बहुत है पुन्न करदे ना दान पुन्न कही अधा सुभार निकन निकन कठे करीजाने हैं कैसेनु पानी प्लाता किसे नुद कोश करता कें देवी पुन्न कठे कर लिया पारे पुन रस्ते दे विची जम लुट लेंदे है कर्म तरंपा खंड जो दीसा है तिन जम जागाती लूटे निर्बान कीरतन गाबो करते का निम्क सिमर्त जित शूटे क्वीर नर्क सुर्गते मैं रहो सद गुर के परसाद इच्छानी करनी गुर्सिक सुते ही करदा नम जपन लेगी सिम्रन वे आसले गुर्बानी दे वे आसले इस करके सुर्ग बासनह भाचिये डरियन नरक नवच होना होई सो होई सो हया मना की जयास्ट इस करके पारिस स्वर्ग दी इच्छा पुन करके देवता बन गाया पुन्न ते पाप संडे होए, अध्दे पुन्न अध्दे पाप ता मात लोग ते आ गया यह बडै पपी है, पाप ही करदा रहा फिर प्रेड़िया जोनना विच्छ पताल भीचष रहन वालिया विच ड़के पह गया इस करके सारी रचना वाहिगरू ने मात लोक मच मात लोक सुर्ग स्वर्ग अते पताल लोक तक जो रचना रचिया उदे हुकम विच्च हुकम में खला रहाए दा सारियाँ शक्तिया रेंदिया हन। उझार उधियाँ की पिवडागा रहन। सादिवा नेकिस मेर इसा ये भिषै ये न झमुझ कर हमाहन। में अवथा आफियाँ degundеся को इस ने साददे मुझाते चान साह। तो दिनियां मर्धियां शक्तियां दखाके अपना स्रीर रख सक्देशा पर हुकुम मेंच साथ संग जी कई वेरी ऐसा हुंदा गुर्मख कोलो शक्ती कुंट्रोल नी रंदी जा कई साधन कर लेंदे उना कोलो शक्ती नी संभी जंदी पर जेड़ा असली गुर्मख है ना ओधियां बर्कता दिनियां नाम विच्चों सिमर्न विच्चों गुरुदी किर्पा ना उनु प्रापत हुईया ना जेड़ा पानामनन वाड़ा ना ओधे हुकम मेंची रहन दियां अग्या तो बार नहीं चल दियां कल्गी तर पाथ शानु जाद करिये दिने कंगड गए हुए है पाई पर्मसंग तर्मसंग रोज नमा पलंग बना के नमा बस्विस्त्रा बशा के सेवा कर दिया एक दिन शंका होई ते आनन सुने हो ते हास्दा बचन के कल्गी वाड़े सत गुरू सुने आंभी बढ़ियां शक्तियां दे मालक है पर शक्ति किदर नू गई बड़े साब जादे चुमकावर विच शिहीद कराले चुमकावर साब शोटे सरहंदियां नहीं जालमाने चन के शिहीद कर दे शक्ति तक कम ही नहीं किती है शक्ति तक कोई जलवाई नहीं होया क्यों ना बचा सके क्यों ना फिर शक्ति दखाई है सिख्खां दे मानविचे ख्याल आगया रस्ते दे विच रोख देया के शिहीद सें पीले बस्तर पाए होये कदे केसरी कदे सपेद जुद्धे निले अधिकन लग पय है। जदो नेडे आये, कैंदे तुसी कौन हो, तो अधनाम की, कैंदे शिहीद संह, किफे रंदे ओ किंदे कलंगीतर पाशाजी जिदे पलंगे दा पचीहजार सहीद संह, आठ पैर पैरदंदे, आठ पैर, आठे पैर. असी कल्गी तर पाथ शारी दे चर्णा विच रहंदे हाँ केंदे शक्ति किन्नीक है सुने अविश इदा मिच शक्तियां हुं दिया केंदे शक्ति बड़ी है तो अड़े तो चली नी दानी अचल चाल है यह चल्या नी दाना तेन प्रताव केंदे नहीं बखाओ सेरक आसनु लालया पैर तर तीनु एड़ा वेराट सुरूप बनालया हाथ जोड के कंबन लागे केंदे नहीं उसे रूप विचाओ केंदे एक गल्दी शंका आई तुसी केंदे शिहीद तो अड़े विचेनिया शक्तियां पच्ची हजार शिहीद पहरा दंदे कलंगी तर दे पहर पलंगे दा जदो साव जादे शिहीद किते ओदो तुसी किते सी ओदो क्यूना शक्ति दखाई क्यूना साव जादे अनु बचाया ओड़े विचेनिया खैनलकी पाई परमसंग तरमसंग कलंगी वाले सतगुरु दा होकम नी सी रजा बचनना मिठा पाना मनना एसकरका उनाने रोक्या होयासी उनाने मिठा पाना मनन के तर्मधी रख्याली अपने लाल शिहीद कराद थि पहेर पाई परमसंग तरमसंग कलगी तर पाठ्षा दीदे चर्न चाहे वरा कर लग पे महारा बिंदी संतान रखलेंदे असी धर्शन करदे मारा केंदे पाई परमसंग तरमसंग तरती ते चार लिकां खड़ो लिकां खड़ियां केंदे मेट देऊ मेट दितियां कलंगी तर पात्षा पुछ देया है जो लिकां वाईयां सानोदों कोई खुशी होई केंदे जी खुशी की होनी है तो अड़ा हुकम अनने है कोई खुशी नहीं, कोई प्रसंता नहीं, जदो मेट दितियां कोई दुख, कोई अफ्सोस, कहनदे कोई दुख नहीं, कहनदे एस इतरह साब जादे जदो संसारते अवतारता आरके आए, मनुखा मंगू जनम नहीं लेया, अपनी इच्छा विच ता रम्दी रख्या ली एस करके अवता रखती अवतारा, विबता दुखांतों आके जड़ा सरिष्टी दी रख्या करें उन्हों अवतार केंदे ए, तरम्दी रख्या ली जदों नहीं अवतारता रहा, ओदो दिन्यावी लोकां वर की खुशी नहीं होई जिमें लोक बेंड बाजे बजाओं दे श्रामास दा सेवन कर दे गल्त कम कर दे माया अपनी पापा मिच अड़ों दे साथ संगे जी आज सिखा मिच अपने बच्चेयां दे जानम देन मनोन दा बड़ा रुजान चल पया, तो बचो गुरु के गुरुपर मनाओ, शिहिदां दे धाडे मनाओ, बच्चेयां दा को सेर तोड़ने बचाई, दे करके अरदास करो नली सिखी दान मंगो, एस करके गुरुपर मनी दी नाम दी कमाई दी दात मंगो, तो साब जादे जदो मार अरकें दे साथे कारविच पैदा हुए दुनिया दे मनुखा मंगो खुशीनी असी मनाई, तो जदो तरम दी खातर हो गये, दस रत नू, पता सी राम चंदर ने, लश्मन ने, चौदा साल बाद बाब साधना पर मेला तो छाड मार के प्राण दे देते, विशोडा नी चल सकेया, इबराहीम पुत्तर दी बली नी दे सकेया, बड़ा कठन है साथ संग जी, अब तारा कोड़ों भी पुत्तर दा बली दान नी दता गया, पर तन गुरु गोवन सिंग साथ सचे पाच्छा जिना ने अपने लाल खिडे मत्थे तर मंदे उत्तूंदी कुर्बान कर देते, अपनी अखां दे समने, कभीर मेरा मुझ मैं किश नहीं, जो किशा है सो तेरा, तेरा तुर को सौंबते क्या ल रखदा है, हुकमे तर्ती तौल सेर पार, हुकम विची तर्ती है, तर्म रूप तौले दे सेर उत्ते तर्ती दा पार, तौल तर्म दया का पूर, दूज्या तौला बल्दनी है, तौल की है तर्म, तर्म दी आश्रे तर्ती दा पार, हुकम दे विच खडोता हुया है, हु वाहिगुरु दे हुकुमिच पाउन हवा पाणी यते गयनारं अकाशे साध्यय बनाये हुकमे सेव सक्ती करवासा हुकमिची सेव सतो गोन शक्ती तमों गोन इना सारे नू वाहिगुरु परमेशर ने बनाया हुया है और अपने हुकमिची सारी शक्ती दा वासा रख्या हुया है हुकमे खेल खेलाए दा संसार दी खेड में हुकम दे विची खड़ूदा ते खीर खड़ा भी दन दा मेट भी दन दा है पहला बनोदा खेड दा है फिर खड़ा दन दा मेट दन दा है होक में आडाने आगासी, होक में जाल थाल तर पवन वासी, होक में जाल थाल तर पवन वासी, होक में सास के राष सदा फोला था संगजी मुढ के हुकम दे विच्छी स्वास चल रही है ग्रास नाम रोजी भी हुकम लिच्छी दे रही ह zu इ, मुड मुड के सास ग्रास जेड़ हो अंदर जा रही है चल रहा है ता अन गुर thumbs नानक साब जीनू, सिद्धा ने पुछे आसी मारा स्वास के दे आस रहे है त्रैसत अंगल वाई ओ दूत इसका कौन अधारो त्रैसत दास उंगल स्वास बार जन्दा ते मोड के कौन पौंदा बापसंदर वाहिगरू ग्रास दे रूप विच ये मोड मोड के दे शास ग्रास दी खेड स्वासा नू चलोन दी वाहिगरू ने अपने हुकम इचलाई होई है ते हुकम दे विची सास ग्रास दे नाम दी किर्पा मोड मोड के गुर्म खानू बक्ष दन्दा है खुक में देख दिखाए दा, खुकम देविची वाहि गुरू सारी स्रिष्टी डड़ी देश रही आउनू देखदा है, खुकम उपाए दस आउतारा, खुकम देविची दस अवतार, विश्नुदे माच्छ, काच्छ, नारसिंग, ब्रा, भोध, ब्रावतार, कल की जदो हो दस देविची दस आउतार, राम, चंदर, क्रिशन, आदक, जिन्ने भी दास अवतार, हुकम देख प्रमेशर ने पैदा किते है, देव दानव आगनत अपारा, थेती क्रोड देव ते दानव राक्ष अगनत गिनती तो रहत, प्रकिर्ती द्वारा जिन दा पार अंत नी प आए दासवदा ऐसे सारे वाहिगरूने हुकम देखी सद्या आउ, मन हुक्म सो दर्गाह पैजा, देडे पाई ओसु हुकमी दे हुकम दे नाम जपनदा, और दूज्या रजा दा हुकम, एड़ेड़ा मन देख अनो वाहिगरू देख और वाहिगरूने द्रगाह देख शर आप जादे ने पाणा मिठा मन्या सारी स्रिष्टी आज उना दे सनमान विच हाथ जोड के खड़ी है ऐसा सनमान जोग जोग अटल उना दरेना संसार विच उना ने हुकम मन्या दरगादे विच जासदा सिरोपा उना पहनाया जान्दा है साच मिलाए समाएगा सच्चा वाही गुरू नाम नाल मेल के उना नुआ अपने विच जाँ पूरा गुरू नाम नाल मेल के जोड के प्रमेशर विच समादन्दा अपेद करदन्दा है खुक में जोग शती ही गोदारे भुक में विची शती ही जोग गोजरे है ब्रह्मा नुहकार हो गया मैं कबल तो नि पैदा हुए मां दा पमान करन दा बड़ा बड़ा पाप आज मां बाप दा बड़ा दुनिया पमान कर रही है साथ संग दी कलगी तर पात्षाज भी मात आमा दा किनना सितकार कर दे सानौ नम शकार करके फेर जल पनी शक दे सा। मात आमा दा इंणा सितकार ब्रह्मा ने कवल दी नाली दा पमान किता के न मैदे चो पैदा हुया लत्मारी हंकार आगया मैं स्रिष्टी नू रचनवाला नाली विची डिग पया कवल दी नाली विच ठारा जोग ठले नू तुरेया गया अंत नहीं पा सकेया अर्दासां कीतिया के वाहिगरू बाहर कड़ स्वास अर्दासां कीतिया ठले डिग या बंदा छेती उत्ते ओना दुग्णा जोर लगदा जेड़े छती जुग लगने सी परमेशर दे दर्ते अर दासां कीतियां फर ठारा स जुगां दे विच्ची उत्ते आया बाहर आया अंतनी पास के आ परमेशर दी रचना दा और हुकमे जोग छती गोदारे तन गुरु नानक साप परमेशर ने देड़ा वाहिगरु नाम दता न सानू ये वाहिगरु नाम है न देड़ा वाहिगरु परमेशर ने नो नो जोगे एक एक अखर दा जाप किता पाहिगुर्दाह जी ने भी लख्या रहो विचा वावा अ आखर नौन जोगे दा वियास, हाहे दा नौन जोग ठारा होगे, फिर गग्ये दा नौन जोग, फिर रारे दा नौन जोग, यो शत्ती जोग ये वाहिगरू नाम दा वियास होया, जड़ा गुरू नानक साब ने सानू बक्षिया, अकाल पुर्ख ने इस नाम दा वियास, ए जाप विच्ची गुज्रे बतीत होया यूं भी अर्थ है भुक में सिद सादक वीचारे बढ़ियां सिदियां दखोन वाले सादक सादन करन वाले विचारवान तत वेते वाहि गुरू दे हुकम विच्ची पैदा होया आप नात नाती सावजा की आप नात मालक नथी जमात दा जिमें कोई नात हुना दिया गे जोगियां दी जमात संसारूप जमात दा नात मालक वाहि गुरू है सारे अंदा भक्से मुक्त कराए दा देनानू भक्ष दन्दा स्रिष्टी विच्चोनानू मुक्त करदन्दा है काया कोट गड़ा महें राजा जिमें किला बनाया हुंदा राजे ने अपने रहन वास्ते काया दे रूप कोट है किला है और इजे विच अंतकरन रूप सेज्द्या दते वाहिगरू ब्राडदा है जा दसमद्वार दे विच नेब खवास पला दर वाजा नेब हुंदा कीदार एस तरह साथ संगे जी और पला दरवाजा मू लादता वाहिगरू ने एसे इतरह नेवकेड़े इंद्रिये इंद्रिये दिने भी है एपाई सारे चोबदार हन और खवास चोंकीदार की है इन अदे इंद्रियां दे देवतिया फुर्णा सफुर्ण करोन वाले अंदर इंद्रिया नू सफुर्ण कर रखन वाले एपाई चोंकीदार देवतिया पला दरवाजा केड़ा सचे नाम दा वाहिगरूदे नाम दा ब्रह्म ज्यान रूप वाहिगरूदा एपला सब तो चंगा दरवाजा है जहां वहराग रूप इसे तरह प्रेम रूप चौंकीदार है ते पला नाम रूप दरवाजा है ऐसी वाहिगरू ने इस सिर्जना किती हां मिथेया लोब नाही करवासा इना दा हिदेरूप करविच वाहिगरूदे वास हो गया टेक गये उना नूप दार्थ जेड़े आए इना लोब नहीं दे अंदर हो दा ओ मिथेया संढ़ देया नास वंत संढ़ देया साब जाद्यानू केंदे सित्र लोकी दा राज लेलो केंदे नास वंत इना दा की लोब करना जोडे दी जुत्ती दी नोक नाल ठकरादते सारे पदार्थ सारे लोब तान सानो महापुर्ख एस करके पाई पदार्था दा लोब नाने मिथेया संढ़ के नास वंत संढ़ के तियाग देता है, हिर्दे रूप कर दे विच पदार्था दा लोग मिथिया जान करके नहीं आउन देता है, इदा वासा नहीं आउन देता, लब पाप पशुता दे लब करना तो एको कर्म करने है, एक करदा जीव पश्टाउदा है फेर तान वाहिक्रूदे प्यारे इना द फुरना कर दे श्रीर रूप नगर देविच्छ स्थ शुंतोख देडे ए पैरा देन वाले आपाई मारा तन्गुर नानक साब ने कहा इसी नाम भीद सुन्तोख स्वागा रख गरीब भीवेश जाब जी साव दे दास पाठ कर ले मंगन लगन दा देदो आ देदो सेवा थव प्री मांगन बहुता, मारकन नाम दा भीद पाके संतोख दा सुहागा देना, एस करके स्री लूप नगर दे विच्छ, सत संतोख पेरेदारीर करन वाले हैं, तेनु दुझे पासे जान तो रोकन वाले, तेरी रख्या करन वाले हैं, बिना संतोख नहीं कूरादय है, संतोख बिना त्रिपती नहीं, और सत नाम तो बिना प्रापती नहीं है, एस करके पेरेदार हन, उन्हाने इंद्रियां दा जात, और सत सत बोलना, एसे तरह पाई संतोख जीवन दे विच्छ कीता है, जात सत, जात सत रख्या, डोले नहीं गुरू के खाल से, आया, सत्गुरू